श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GANGA में। भाई दूज या भैया दूज का पर्व कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाया जाता है। सबसे पहले इस त्यौहार को यमुना जी और यमराज ने मनाया था। मान्यता है कि यदि इस दिन कोई बहन अपने भाई को प्रेम पूर्वक अपने घर भोजन के लिए आमंत्रित करके उसका तिलक करती है तो उसे नर्क की यातनाओं का सामना नहीं करना पड़ता। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि 16 नवंबर 2020 को भाई दूज के दिन द्वितीया की तिथि क्या रहेगी, तिलक करने का मुहूर्त क्या है, तिलक करने की विधि क्या है और क्या है भाई दूज की कथा व महत्व। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। तिलक करने की विधि इस प्रकार है। भाई दूज पर सभी शादीशुदा बहनों को अपने भाई को भोजन के लिए घर आमंत्रित करना चाहिए और जो बहन कुंवारी है वो अपने मायके में ही भाई का तिलक कर सकती है। इस दिन भाई का तिलक करने से पहले भगवान गणेश की आराधना अवश्य कर लें। उसके पश्चात तिलक की थाली तैयार करनी चाहिए जिसमें रोली, अक्षत और गोला अवश्य रखें। तिलक की थाली तैयार करने के बाद अपने भाई को रोली से तिलक करें और उस पर अक्षत लगाएं। उसके बाद गोले पर तिलक लगाकर उन्हें भाई को दे दे। इसके बाद अपने भाई को प्रेम पूर्वक भोजन कराएं। इस दिन अपने भाई की पसंद का ही भोजन बनाएं। भोजन के बाद भाई अपनी बहन को उपहार दे और उनका आशीर्वाद ले। भाई दूज 2020 में 16 नवंबर 2020 दिन सोमवार को है। द्वितीया की तिथि रहेगी, आरंभ होगी 16 नवंबर की सुबह सात बजकर छः मिनट पर और समाप्त होगी 17 नवंबर की सुबह तीन बजकर छप्पन मिनट पर। तिलक करने का मुहूर्त रहेगा 16 नवंबर 2020 दिन सोमवार को दोपहर एक बजकर दस मिनट से दोपहर तीन बजकर अठारह मिनट तक। कुल अवधि रहेगी दो घंटे आठ मिनट की। भाई दूज की कथा के अनुसार एक बार सूर्यदेव और छाया की पुत्री यमुना ने अपने भाई यमराज को प्रेम पूर्वक अपने घर आने और भोजन करने का निमंत्रण दिया। वे उनके घर आए और भोजन ग्रहण करें, लेकिन यमराज अपनी व्यस्तता के कारण यमुना की बात को टाल देते हैं। लेकिन कार्तिक माह के शुक्ल द्वितीया के दिन यमराज यमुना के घर अचानक पहुंच जाते हैं। अपने भाई को दरवाजे पर खड़ा देखकर यमुना का खुशी का ठिकाना नहीं रहता।
यमुना अपने भाई का स्वागत सत्कार करती है और प्रेम पूर्वक उन्हें भोजन कराती है। यमराज जी अपनी बहन का स्नेह और प्रेम देखकर भाव विभोर हो गए और उन्हें वर मांगने के लिए कहा। तब यमुना ने अपने भाई से वर के रूप में मांगा कि हर वर्ष वे इसी दिन वह उनके यहाँ भोजन करने के लिए आए। जो भी बहन इस दिन अपने भाई का टीका करके उन्हें भोजन कर खिलाए, उसे आप आपसे किसी भी प्रकार का भय न हो। उसके बाद यमराज यमुना को तथास्तु कहकर यमलोक लौट गए। उसी दिन सभी बहनें अपने भाई का तिलक करके उन्हें प्रेम पूर्वक भोजन कराती हैं, जिससे भाई और बहन को यमदेव का किसी भी प्रकार का भय नहीं रहता। तो ये थी कथा भाई दूज की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।